नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कच्चे aloo methi के पराठे। अब पराठे तो तरह तरह के हम बनाते और खाते हैं, पर ये जो पराठे हैं ना कच्चे aloo methi के, इतने लजीज, इतने बढ़िया, इतने सॉफ्ट है ना, आपको मज़ा आ जाएगा अचार या फिर दही या फिर चाय के साथ। दो कच्चे आलू को छील कर टुकड़ों में काट कर मिक्सर में डाल देना और आधा कप पानी डालकर इसे पीस लेना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से पीस लिया है। अब हम पराठों के लिए आटा गूंदेंगे। तो यहाँ पर एक बर्तन में आपको डाल देना है दो कप गेहूँ का आटा, चौथाई चम्मच जीरा, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, एक बारीक कटा हुआ प्याज और साथ ही साथ दो से तीन बारीक कटी हरी मिर्ची। यहाँ पर मैंने ताज़ी मेथी ले ली है एक कप जितनी, जिसे मैंने पानी से अच्छे से वॉश करके बारीक काट लिया है। एक चम्मच तेल या फिर आप घी भी डाल सकते हैं। और ये जो पीसे हुए कच्चे आलू है ना, वो मैंने इसके अंदर डाल दिए। अब पानी हम नहीं डालेंगे, पहले जितना हो सके ना इन सभी चीज़ों से ही हमें आटे को गूंदना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अच्छे से मिलाती जा रही हूँ और आटा गूंदती जा रही हूँ। अब मैं थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डाल रही हूँ और आटा गूंदेंगे। तो ये जो कच्चे aloo methi के पराठे हैं ना, इसके लिए जो आटा है वो ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम आटा होना चाहिए, इसीलिए मीडियम सॉफ्ट आप आटा गूंदना है। तो इसीलिए ना हम थोड़ा थोड़ा कर कर ही पानी डालना। कई बार क्या होता है ना कि हम एक साथ पानी डाल देते हैं ना तो उसमें भी तकलीफ़ आती है, कभी-कभी ज़्यादा डल जाता है और आटा नरम हो जाता है। तो अब देखो मैंने इस तरह से आटा गूंद लिया है। अब इसमें से हम लोई निकालेंगे। पराठे आपके ऊपर है, साइज़ आप छोटे बनाते हैं बड़े बनाते हैं। मैंने मीडियम साइज़ की लोई निकाली है। पराठा सेकने के लिए मैंने तवा गरम करने रख दिया है। चकले पर मैंने सूखा गेहूँ का आटा छिड़क कर इस लोई को इस तरह से रखना है और थोड़ा सा अच्छे से देखो इस तरह से कर लेना है। उसके बाद बेलन की मदद से इसे बेलना है। तो अब ये जो ये जो पराठे हैं ना, इसमें कोई अंदर मसाला भरकर स्टफिंग वाले पराठे नहीं हैं, ये नॉर्मल पराठे हैं। तो रोटी से तो थोड़ा सा मोटा ही अच्छा लगेगा, तो ज़्यादा मोटा मत करना और ज़्यादा पतला भी नहीं, मीडियम रखना। और अच्छे गर्म तवे पर आपको इसे सेकना है। जैसे ये हल्का हल्का सेकना शुरू हो जाए ना, तो देखो एक टेक्निक बताती हूँ, एक ट्रिक बताती हूँ। एक ग्लास ले लें और इसका जो नीचे वाला हिस्सा है, जो नीचे वाला पार्ट है, उसकी मदद से तेल लगाएँ। अब इससे क्या होगा, दो फायदे होंगे। एक तो ये कि जब हम पराठा सेकते हैं तो जिससे हम सेक रहे हैं उससे तेल लेते हैं या फिर चम्मच से लेते हैं, तो कई बार गैस पर, प्लेटफॉर्म पर गिर जाता है। और कभी-कभी क्या होता है कि हम तेल अगर ऐसे ही डालते हैं तो ज़्यादा डल जाता है, पर अगर ग्लास से लगाओगे तो अच्छे से भी होगा और पराठा भी आपको अच्छे से सेकना है दोनों तरफ से। तो ये ट्रिक अपनाइएगा। और इस तरह से मैंने ये सारे पराठे सेक लिए हैं। मैं इसे हमेशा दही के साथ ही लेती हूँ, आप चाहे तो अचार के साथ या चाय के साथ ले सकते हैं। ये बहुत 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 ही टेस्टी लगते हैं। कहीं बाहर जा रहे हैं तो आप इसे ट्रैवलिंग मतलब लेके जा सकते हैं डब्बे में भरकर। बहुत ही सॉफ्ट और मज़ेदार है।
तो आप इसे ट्राई करना और यहाँ तक आए ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.